नमस्कार, बैटल ऑफ बंगाल में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं खुशबू। हम लेकर आए हैं पश्चिम बंगाल की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत।
धन्यवाद।
सबसे पहले हेडलाइंस। पीएम मोदी की रैली से तृणमूल में खलबली, Siliguri के बाद ममता ने Kolkata में किया पैदल मार्च। mithun chakraborty ने बताई बीजेपी ज्वाइन करने की वजह, कहा मोदी जी के कारण पार्टी में आया। भाजपा नेता शुभेंदु अधिकारी ने साधा ममता पर निशाना, कहा बंगाल की बेटी नहीं, घुसपैठियों और रोहिंग्याओं की मौसी। ममता बहन पर उमड़ा शरद भाई का प्यार, अकेली महिला पर जुल्म ढा रही है केंद्र सरकार। और ममता के साथ लाठियां खाने वाली को भी नहीं मिला टिकट, सोनाली गुहा होंगी बीजेपी में शामिल। रुक करते हैं पहली खबर का। प्रधानमंत्री मोदी की mega rally के बाद ममता ने अपना शक्ति प्रदर्शन करने के लिए पदयात्रा की शुरुआत की। Siliguri के बाद ममता ने Kolkata में पैदल मार्च किया। उनके साथ इस मौके पर बंगाली फिल्म जगत के तमाम सितारे भी मौजूद रहे। डॉक्टर साहब, क्या शक्ति प्रदर्शन करके ममता मोदी को जवाब दे पाएंगी?
देखिए, दरअसल ये जो रैली थी, इनफैक्ट ये जो रोड शो था वो वुमेंस डे के ऊपर था।
जी।
महिला कार्यकर्ताओं को उसमें बुलाया गया था स्पेशली। सारे एक्ट्रेसेस वगैरह जो ऑलरेडी तृणमूल कांग्रेस के साथ है वो उसमें नजर आई।
जी।
मेरा ये मानना है कि ये जवाब देने की कोशिश ज़रूर की गई, लेकिन वहाँ पे हमें सिर्फ कार्यकर्ता नजर आए, वहाँ पे आम लोगों का पार्टिसिपेशन ममता की इस रैली में नज़र नहीं आया। एक बात हमेशा इस चीज़ को ध्यान रखना चाहिए कि रोड शो सबसे आसान तरीका है मीडिया ग्लेयर को या मीडिया में अपना चेहरा चमकाने का।
जी।
होता यह है कि जब आप कहीं से भी गुजरेंगे, कोई भी शख्स गुजरता है, लोग आसपास के वो बाहर आ ही जाते हैं। आजकल तब मोबाइल का ज़माना है, सब फोटो खींचने पहुंच जाते हैं। और जब रैली होती है तब आप अपने समर्थकों को उस रैलिंग पॉइंट पे आप लेकर के आते हैं, जिस ग्राउंड में लेकर के आते हैं, तो इस दोनों में फंडामेंटल फ़र्क ये होता है कि इसमें चूंकि जगह सिर्फ एक रोड होता है, एक पतली सी सड़क होती है, तो लोग की संख्या ज़्यादा नज़र आती है, लेकिन आम पार्टिसिपेशन उसमें नहीं होता है।
जी। जी।
जबकि रैली का जवाब एक रैली से ही दिया जा सकता है। तो मुझे लगता है कि ममता बनर्जी अपने हिसाब से अपनी स्ट्रेटजी बना रही है। लेकिन अगर कोई ये कहता है कि जो ब्रिगेड ग्राउंड के अंदर जो प्रधानमंत्री मोदी ने रैली की उसका ये जवाब है, तो वो नासमझी है।
जी, तो ममता के लिए खेला होबे देखा होबे तो कहा जा सकता है, लेकिन जेता होबे का तो अब कोई चांस ही नहीं है ममता के लिए। अब बात करते हैं बड़ी खबर की। बॉलीवुड अभिनेता mithun chakraborty ने बीजेपी ज्वाइन करने के बाद कहा कि वो गरीबों की लड़ाई लड़ना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि मैं गरीबों को सम्मान दिलाऊंगा क्योंकि दुनिया की सभी जिल्लतें मैंने झेली हैं। इसके साथ ही बीजेपी ज्वाइन करने की बड़ी वजह बताते हुए उन्होंने कहा कि वो पीएम मोदी के कारण बीजेपी में आए। डॉक्टर साहब, बंगाली होने के बावजूद मिथुन और तमाम कलाकारों पर ममता का जादू क्यों नहीं चल पाया?
देखिए, ये जैसे जैसे बहुत सारी चीज़ें जब समाज में होती हैं तो लोग उस हिसाब से अपनी चॉइस को डिसाइड करते हैं। यही ममता बनर्जी है जिनके साथ mithun chakraborty बहुत पहले थे।
जी।
ममता बनर्जी के साथ वो तमाम लीडर्स थे। ममता बनर्जी की पूरी पार्टी, आधी तो आधी वो लेफ्टिस्ट लोग जो आकर के इसमें तृणमूल कांग्रेस में चले आए थे, जो लेफ्टिस्ट पार्टीज के जो ग्राउंड वर्कर थे, जो गुंडे थे, जो सिंडिकेट के लोग थे, वो सब तृणमूल कांग्रेस में आ गए। तो सत्ता जैसे बदलता है या ऐसा लगता है कि कुछ बदलाव होने वाला है, तो हर शख्स जो समाज को कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहता है तो वो सबसे पहले उस हवा का रुख को पहचानते हैं और अपने हिसाब से वो पलटी मारते हैं। तो एक तो वजह ये है। दूसरी वजह ये होती है कि अगर आप बहुत सारे जो लोकल लेवल के जो कार्यकर्ता होते हैं, जब ऐसा लगता है कि भाई आपका कारोबार, आपका काम धाम बिना किसी पॉलिटिकल पैटर्न इसके नहीं चल सकता और आपको ऐसा एहसास होने लगता है कि इस बार ममता बनर्जी हारने वाली है, तब आप अपना रास्ता बदलते हैं। तो ये दो मूल वजह होती है कि लोग चुनाव के समय अपनी पार्टी बदलते हैं। लेकिन जहां तक बात mithun chakraborty की है तो mithun chakraborty एक बहुत ही पॉपुलर सुपरस्टार हैं बंगाल के, और ये देखा गया है कि जब भी जिसके साथ होते हैं चुनाव में इनका इम्पैक्ट होता है, कैंपेनिंग में लोग इन्हें देखने आते हैं और इसका इम्पैक्ट पिछले चुनाव में रहा है।
जी।
ये वामपंथियों के लिए काम किया है, ये तृणमूल कांग्रेस के लिए काम किया है। तो ये कोई वजह नज़र नहीं आ रही है मुझे कि ये भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में काम नहीं करेगा।
जी, तो जाहिर है कि आपके दिल पर कौन राज करता है ये उसके बंगाली या बाहरी होने पर कतई निर्भर नहीं करता। अब बात करते हैं तीसरी बड़ी खबर की। नंदीग्राम से ममता बनर्जी के खिलाफ चुनाव लड़ रहे बीजेपी नेता शुभेंदु अधिकारी ने उन्हें बंगाल की बेटी के बदले घुसपैठियों और रोहिंग्याओं की मौसी करार दिया है। रविवार को ब्रिगेड रैली में अपने संबोधन में शुभेंदु ने कहा कि तृणमूल और लेफ्ट कांग्रेस गठबंधन दोनों तुष्टिकरण की राजनीति के जरिए बंगाल को बांटना चाहते हैं। डॉक्टर साहब, शुभेंदु अधिकारी ने ऐसा क्यों कहा कि अगर तृणमूल फिर से सत्ता में आती है तो बंगाल कश्मीर बन जाएगा?
वो देखिए, वो बिल्कुल ही सटीक बात कह रहे हैं, क्योंकि वो अंदर से तृणमूल को जान रहे हैं कि किस तरीके से तृणमूल कांग्रेस वहां पे राजनीति करती है। जैसा कि हम लगातार इस बात को कहते आ रहे हैं कि बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जहां बंगाल की पुलिस जाने की हिम्मत नहीं करती। वो ऐसे मुस्लिम इलाके हैं जहां पे कोई प्रशासन शासन कोई काम नहीं करता, वहां पे कोई जा ही नहीं सकता। और इस तरह के एरियाज को, वहां के गुंडों को, उसको लालन पालन ये बंगाल की सरकार, तृणमूल कांग्रेस की सरकार करती आई है। अब अचानक से उन्हें जो उन्होंने जो बात कही है कि घुसपैठियों और रोहिंग्या के बारे में, तो ये नहीं भूलना चाहिए कि जो नंदीग्राम का जो कंस्टिट्यूंसी है, चौंतीस परसेंट मुस्लिम वोटर्स हैं वहाँ पे। उसमें कई सारे बांग्लादेशी भी होंगे, बहुत सारे रोहिंग्या को बाकायदा तृणमूल कांग्रेस बंगाल में बसा रही है, ये हर आदमी बंगाल का जानता है। तो वो इस मुद्दे को उठा करके नंदीग्राम में जो पोलराइजेशन होना है उसको वो हवा दे रहे हैं। अच्छी रणनीति है इनकी। अगर वो जय Shri Ram versus Muslim appeasement politics का की एक जिसको कह सकते हैं उसके ऊपर पोलराइज करने में कामयाब हो जाएंगे तो ममता बनर्जी के लिए नंदीग्राम जीतना बड़ा मुश्किल हो जाएगा।
जी, तो जाहिर है कि ममता बनर्जी ने 500 करोड़ रुपए खर्च करके प्रशांत किशोर नाम के एक ऐसे विचारक को खरीदा है जिसने पहले तृणमूल के टुकड़े टुकड़े किए और अब वो बंगाल को बांटने की फिराक में है। अब बात करते हैं चौथी बड़ी खबर की। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी कि एनसीपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष शरद पवार ने कहा है कि पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में मुख्यमंत्री ममता बनर्जी बहन को सत्ता से दूर करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह समेत 50 मंत्री और कई राज्यों के मुख्यमंत्री लग गए हैं। केंद्र सरकार 10 साल से सत्ता में रहने वाली अकेली महिला के खिलाफ पूरी ताकत लगा रही है। डॉक्टर साहब, इस तरीके से अचानक शरद पवार का प्रेम ममता के लिए उमड़ना किस चीज का संकेत है?
शरद पवार बहुत ही एक्सपीरियंस्ड पॉलिटिशियन है। अगर वो ये बात कह रहे हैं कि सारे लोग मिलकर के ममता को तंग कर रहे हैं, तो इसका ज़रूर मतलब यही है कि ममता बनर्जी हार रही है और वो एक सिंपैथी गेन करना चाह रहे हैं कि एक तो चारों तरफ से सारे लोग ममता के पीछे लगे हुए हैं, हालांकि हो रहा है उल्टा। वहां स्थिति यह है कि तृणमूल कांग्रेस और उसके गुंडे बाकी सारी पॉलिटिकल पार्टीज और उनके कार्यकर्ताओं की हत्या कर रहे हैं, बम मार रहे हैं, उनको मैदान से भगा रहे हैं। लेकिन बंगाल से ठीक उल्टी दिशा में महाराष्ट्र में बैठा हुआ एक सीनियर पॉलिटिशियन जब ये बात कह रहा है तो इसका मतलब बिल्कुल साफ है कि अंदर खाने ये खबर पॉलिटिकल सर्कल में ये चल पड़ी है कि इस बार ममता बनर्जी चुनाव नहीं जीतेगी। और ये सिंपैथी बटोरने का जो काम है, ये मुझे लग रहा है कि आप तृणमूल कांग्रेस की तरफ से भी ये प्रचार प्रसार अगले दो दिन में आप देखेंगे कि चारों तरफ से लोग ममता बनर्जी अकेली है, बेचारी है। ममता बनर्जी ना अकेली है, ना वो बेचारी है, ना ही वो दंतहीन विषहीन है। ये जो लगातार बंगाल के अंदर में तृणमूल की तरफ से खेला होबे खेला होबे, ये जो नारा दिया जा रहा है, गलियों में, चौराहों में, गांव में, ये लोग ये कह रहे हैं कि पोलिंग के दिन खेला होबे, काउंटिंग में खेला होबे, कैंडिडेट नॉमिनेशन में खेला होबे, गांव में खेला होबे। ये दरअसल एक ऐसा इन लोगों ने स्लोगन बनाया है जो सीधे सीधे बंगाल के वोटर्स को धमकाने का काम इसके जरिए किया जा रहा है। इसके नीचे कुछ नहीं। और बाहर के लीडर्स अगर ममता बनर्जी के लिए इस तरह की बातें कहते हैं तो ये यकीन मानिए कि ममता बनर्जी की स्थिति वो खराब हो रही है।
जी, तो भाई बहन का ये प्यार चुनाव के बाद भी अगर यूं ही बना रहे तो ज्यादा अच्छा है। अब बात करते हैं पांचवी बड़ी खबर की। तृणमूल कांग्रेस की ओर से आगामी विधानसभा चुनाव के लिए टिकट नहीं मिलने से नाराज पार्टी की विधायक Sonali Guha ने कहा है कि अगर ममता बनर्जी उन्हें छोड़ सकती हैं तो वो क्यों नहीं। ये कहकर उन्होंने बीजेपी ज्वाइन करने की बात कही है। उधर मालदा जिले की हबीबपुर विधानसभा सीट से टिकट मिलने के बावजूद सरला मुर्मू भी बीजेपी ज्वाइन कर सकती हैं और उनके साथ चौदह अन्य नेता भी बीजेपी में शामिल होने के लिए तैयार है। डॉक्टर साहब, बड़ी अजीब सी बात है, जिसे टिकट मिला है वो भी और जिसे टिकट नहीं भी मिला है वो भी, हर कोई टीएमसी छोड़कर बीजेपी में जाना चाहता है।
देखिए, स्थिति खराब है टीएमसी की, हकीकत यही है। हालांकि मैं आपको बता दूं, जो नेशनल मीडिया है वो जिस तरीके से ममता बनर्जी के कैंपेन को प्रोजेक्ट कर रहा है, ये कमाल जो है वो वही कमाल है जो अरविंद केजरीवाल को लेकर के मीडिया कमाल करती है। कभी कोई सवाल नहीं पूछा जाता। मैं तो आज देख रहा था सारे चैनलों को, चाहे कोई भी चैनल हो जिसको आप समझते हैं कि भाई ये बीजेपी समर्थक चैनल है या फिर जिसको आप समझते हैं कि भाई ये लेफ्टिस्ट चैनल है, ये सारे के सारे चैनल्स किसी ने दिखाया कि ममता बनर्जी की रैली कितनी बड़ी थी? किसी रिपोर्टर ने बताया कि भाई फुटपाथ पे लोग नहीं थे, जुलूस चला आ रहा है। जो ममता बनर्जी, अगर ममता बनर्जी की रैली सक्सेसफुल है तो ये तो पता होना चाहिए कि ममता बनर्जी जहां से गुजरने वाली है तीन किलोमीटर पहले से ही वहां पे भीड़ हो। किसी ने इस चीज की विवेचना की? कोई रिपोर्टर दिखाया? कोई ड्रोन चला? कितनी लंबी भीड़ है, क्या है, नहीं है, तो वो नहीं दिखेगा। ये अपने आप में आपको बताता है कि किस तरीके से मीडिया को मैनेज किया जा रहा है और किस तरीके से पैसे का खेल हो रहा है। प्लेन एंड सिंपल लैंग्वेज में बता दूं कि पैसे का खेल हो रहा है और इस वजह से जो टीएमसी और वहां पे जो ग्राउंड की जो रियलिटी है वो मीडिया तक, मीडिया के जरिए आम जनता तक नहीं पहुंच पा रहा है। और इसलिए ये जो अंदर जो विरोधाभास है, जिसे टिकट नहीं मिल रहा है वो पार्टी छोड़ दे तो बात समझ में आती। टिकट आपने दे दिया, उसके बाद वो रिजाइन कर दे रही है, वो भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर रही है। इसका मतलब ये है कि टिकट पाने के बावजूद उनको ये बात समझ में आ रही है कि हम चुनाव हारने वाले हैं और इसलिए बेहतर होगा कि अगर बीजेपी से हमें टिकट मिल रहा है तो मैं बीजेपी से चुनाव लड़के मैं जीत जाऊंगी। ये सारे लोग, तृणमूल कांग्रेस कोई आइडियोलॉजिकल पार्टी नहीं है, ये कोई वामपंथी पार्टी नहीं है, ये बीजेपी नहीं है।
ये तो मौका पे चौका लगाने वाली पार्टी है। तो ये इसलिए ये हकीकत इस चीज को मीडिया को भी समझना होगा कि आप लोगों तक सही सही बात पहुंचाएं, लेकिन हो रहा है उल्टा।
जी
हकीकत ये जो एक्सोडस है वही एक बहुत बड़ा मापदंड है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो हमारे देश के अंदर जब चुनाव होते हैं तो बिन मौसम बरसात होने लगती है। कोई भी त्योहार हो, चाहे वो दिवाली हो, होली हो या फिर रक्षाबंधन, समय से बहुत पहले ही आ जाता है। जैसे कि शरद पवार के केस में ही देख लीजिए, अभी कई महीने दूर है रक्षाबंधन, लेकिन अभी से वो ममता बनर्जी की रक्षा करने की बात कर रहे हैं। लेकिन शरद पवार को ये पता होना चाहिए कि अगर उनकी बहन कोई काम ही नहीं करेगी तो वो उन्हें हमदर्दी देकर भी किस तरीके से उन्हें चुनाव जितवा देंगे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।